नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ इंडिया एनर्जी एक्सचेंज के बारे में, जिसके ऊपर मैं पहले ही दो दिन पहले एक वीडियो बना के दिया था कि कंपनी का बोनस डेट अनाउंसमेंट हो चुके हैं और बोनस देने का टाइम हो चुके हैं। तो इस कंपनी में अभी जो फ़िलहाल जो फिगर है वो करीबन करीबन इस कंपनी का प्राइस आपको ढाई सौ में, एक फिगर में आपको बता रहा हूँ, ढाई सौ में इस कंपनी का प्राइस रेंज आपको मिल रहा है, सबसे सस्ते में मिल रहा है। और एक अच्छा खासा कंपनी में जब भी कोई सस्ते में आपको माल मिले तभी आप उसमें माल उठाने के लिए तैयार हो जाइए। तो जिस कंपनी का प्राइस रेंज करीबन साढ़े सात सौ के ऊपर चल रहा था, वो प्राइस अभी ढाई सौ में, मतलब दो सौ पचास रुपये में आपको मिला है। तो इतना सस्ते में इस कंपनी का माल मिला है, तो उसका कारण क्या है और अभी इसमें खरीदारी करना चाहिए कि नहीं चाहिए, उसके सारे जानकारी यहाँ पे देने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो देखते हैं आज के IEX कंपनीज के बारे में। तो यहाँ पे IEX के कंपनीज के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे इंडियन एनर्जी एक्सचेंज, मैं इसके ऊपर बहुत बार बात चुक-, कर चुका हूँ। इंडियन एनर्जी एक्सचेंज जो है वो एक्चुअली एक एनर्जी सेगमेंट, अ, का, अ, इंडाइसिस, मतलब सॉरी इंडाइसिस नहीं, एक एक्सचेंज है। तो एक्सचेंज मतलब कोई भी एनर्जी सेगमेंट में कोई भी स्टॉक, अ, लिस्टिंग होना है तो इस सेगमेंट के थ्रू से लिस्टिंग होना पड़ेगा। तो फ़ायदा किसको होगा? इंडियन एनर्जी एक्सचेंज को होगा। तो अभी मान के चलिए जितने सारे एनर्जी सेक्टर है, मतलब जितने सारे इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी है, जितने सारे पावर सेक्टर है, जितने सारे ग्रीन एनर्जी, क्लीन एनर्जी, सभी के सभी इस एनर्जी सेक्टर के माध्यम से ही मार्केट में लिस्टिंग होगा। तो यहाँ पे देखिए कंपनी का प्राइस रेंज अभी करीबन करीबन ढाई सौ रुपये में देखने को मिला है, two hundred fifty five point nine zero price में देखने को मिला है। तो जो कंपनी का प्राइस रेंज करीबन सात सौ पचास के ऊपर चल रहा था वो अभी ढाई सौ में क्यों मिल रहा है? उसका एक ही कारण है, वो है बोनस। मैं पहले आपको बता चुका हूँ कि कंपनी, अ, थर्ड, अ, थर्ड फरवरी, मतलब थर्ड, सॉरी, माफी चाहता हूँ, थर्ड दिसंबर 2022 इस डेट में कंपनी ने बोनस देने का अनाउंसमेंट किया है, और वो भी टू इज टू वन में, मतलब आपको एक के बदले दो शेयर मिलेगा। तो उसी के हिसाब से आपका प्राइस रेंज जितना था उसको दो से डिवाइड किया और जो प्राइस रेंज अभी मिल रहा है उस प्राइस रेंज में आपको खरीदारी करने का मौका मिला है। और सबसे बड़ी बात, कंपनी बहुत अच्छा है और अभी इस कंपनी में सबसे कम प्राइस में आपको शेयर मिल रहा है।
तो इस कंपनी में आ, आपको क्या करना है अभी आपको बताऊंगा, उससे पहले सारी जानकारी आपको दिखा देता हूँ। तो चलो फटाफट देख लेते हैं। सबसे पहले एनएसई के वेबसाइट में आ चुका हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं 19 अक्टूबर में 318 दिखा रहा है, मगर वो 800 के ऊपर प्राइस का रेंज था। तो यहाँ पे क्यों दिखा रहा है 19 अक्टूबर में? इसका कारण जो एडजस्टमेंट हो जाता है, देखिए कभी कभी भी कंपनी बोनस और स्प्लिट करते हैं तो उसका तो शेयर का प्राइस तो ब्रेक होता है, तो ब्रेक होने के बाद तो एडजस्टमेंट होना चाहिए। तो उसी एडजस्टमेंट करने के बाद यहाँ पे हाई और लो आपको दिखा रहा है। तो देखिए कंपनी का जो परफॉर्मेंस है उसके हिसाब से पिछले दिनों में करीबन 18% का डिलीवरी यहाँ पे उठने को देखने को मिल रहा है। तो कंपनी का इन्फॉर्मेशन में जाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे देखिए bonus two is to one, वो भी कितना थर्ड दिसंबर में आपको बोनस देने का अनाउंसमेंट किया गया था। ऑब्वियसली थर्ड दिसंबर में बोनस दिया तो उसी का नज़रिया यहाँ पे देखने को मिला। Two is to one ratio में आपको बोनस मिला, टू इज टू वन मतलब इसका प्राइस रेंज आपको मान के चलिए सेवन हंड्रेड एट्टी रुपीज़ अगर इसका प्राइस रेंज था तो इसमें टू से आप डिवाइड करेंगे तो आपको एक फिगर देखने को मिलेगा। टू मतलब दो बार डिवाइड करना पड़ेगा, मतलब थ्री से आपको डिवाइड करना, मतलब टू टू से एक बार डिवाइड करना पड़ेगा और भी एक और एक बार डिवाइड करना पड़ेगा। तो इसीलिए अभी इस कंपनी का प्राइस रेंज ढाई सौ के नीचे आपको देखने को मिला है। तो कंपनी का परफॉर्मेंस के दिखाने से पहले मैं एक बार चार्ट पैटर्न में लेके जाता हूँ। यहाँ पे देखिए वन डे कैंडल का चार्ट पैटर्न आपके सामने रखा हूँ। तो यहाँ पे देख, देख सकते हैं कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस करके कितना ज़बरदस्त एक परफॉर्मेंस किया था। और ये जो हाई लेवल है करीबन करीबन यहाँ पे मान के चल सकते हैं nine hundred, nine hundred fifty range तक कंपनी का प्राइस रेंज गया था हाई। उसके बाद ज़बरदस्त यहाँ पे रिकवरी हुआ, गिरावट हुआ, उसके बाद थोड़ा सा फिर से रिकवरी हुआ था और फिर से डाउन ट्रेंड में आया था। और अभी इस कंपनी का जो प्राइस रेंज का चार्ट है वो अभी यहाँ पे देखने को मिला है। तो एक बात आप देख लीजिए, यहाँ पे ढाई सौ मतलब टू हंड्रेड फिफ्टी फाइव रुपीज़ में आपको इस कंपनी का प्राइस मिल रहा है। तो यहाँ पे जो गैप डाउन हुआ, मतलब यहाँ पे जो गिरावट हुआ, ये गिरावट नहीं, यहाँ पे कोई पैनिक होने का ज़रूरत नहीं। अगर मान के चलिए आप इस लेवल में बाय करके रखे हैं, मतलब आप मान के चलिए एट हंड्रेड रुपीज़ में आपको बाय करके, मैं एक बार लिख, लिख लेता हूँ, तो एट हंड्रेड रुपीज़ आपको बाय करके रखे हैं, तो आपको तो क्या होगा, आपको इसमें तीन से डिवाइड करेंगे तो अ, करीबन करीबन दो सौ रुपया मान के चलिए, दो सौ से ढाई सौ रुपया में इसका प्राइस अभी आपको देखने को मिला है। तो आपको इसके फ़ायदा क्या है, आप इस लेवल में खरीद के रखे थे तो आपको फ़ायदा क्या है, आपको बोनस मिल चुका है। एक के बदले आपको दो शेयर मिलने वाला है, मतलब आपका पोर्टफोलियो में एक शेयर था, आपका पोर्टफोलियो में अभी तीन शेयर बनने वाला है। तो एडजस्टमेंट करके आप देखेंगे तो आप ही का फ़ायदा हुआ ना। तो <clears throat> तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी जो इस जो चार्ट है, ये जो बार है, मैं एक बार थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए चार्ट पैटर्न जो यहाँ पे जो पैटर्न है, यहाँ पे चार्ट पैटर्न बना है और यहाँ पे देखिए कितना वॉल्यूम बाइंग हुआ है। ये जो ग्रीन कलर का कैंडल आप देख रहे हैं ना, ये बहुत ज़बरदस्त बाइंग हुआ है। क्योंकि देखिए इतना अच्छा खासा कंपनी और इतना हाई लेवल में आप, मतलब इतना लो लेवल में आपको मिल रहा है, मतलब ऑब्वियसली वॉल्यूम तो ज़बरदस्त होने ही वाला है। तो ज़बरदस्त यहाँ पे खरीदारी और ज़बरदस्त यहाँ पे ट्रेडिंग भी हुआ है, तो इसलिए अच्छा खासा यहाँ पे आ, मतलब कैंडल यहाँ पे हाई लेवल का कैंडल यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो एक बार आप यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं करीबन करीबन पाँच साढ़े मान के चलिए छः करोड़ से भी ज़्यादा यहाँ पे आ, ट्रेड होने को देखने को मिला है और एक करोड़ से भी ज़्यादा आपको यहाँ पे होल्डिंग उठाने मतलब होल्डिंग उठा चुके हैं इस कंपनी के ऊपर। तो कंपनी के पैरामीटर के बारे में बात करूँ उससे पहले मैं एक ही बात आपको कहूँगा, कंपनी का जो परफॉर्मेंस है उसके हिसाब से कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर रहा है। यहाँ पे देखिए 250 करोड़ का रेवेन्यू 19 में, उसके बाद 20 में फिर से 250 करोड़ का, उसके बाद 2021 में 317 करोड़ का टोटल यहाँ पे रेवेन्यू जनरेट किया है कंपनी ने। तो उसके बाद नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ, देखिए नेट प्रॉफिट भी कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस किया, मुझे तो फाइव स्टार रेटिंग वाला परफॉर्मेंस कंपनी का लगता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं नेट प्रॉफिट करीबन 2019 में 165 करोड़ का प्रॉफिट किया। उसके बाद 2020 में कोरोना के सिचुएशन में भी 175 करोड़ का प्रॉफिट किया। उसके बाद फिर से सेकेंड वेव का मतलब सेकेंड लॉकडाउन में भी ज़बरदस्त प्रॉफिट किया, 205 करोड़ का प्रॉफिट किया। तो इतना शानदार कंपनी ने परफॉर्मेंस कर रहा है। साथ ही साथ ईपीएस भी देखिए, अर्निंग पर शेयर भी अच्छा खासा माना जाता है। मतलब कंपनी जिस जिस फील्ड में है, कंपनी का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है उसके हिसाब से अर्निंग पर मतलब अर्निंग पर शेयर भी ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो रिटर्न ऑफ इक्विटी के बारे में बात करूँ तो रिटर्न ऑफ इक्विटी 44% था, अभी 39% है। देखिए 39% मतलब फाइव स्टार रेटिंग वाला परफॉर्मेंस। तो ऑब्वियसली आप कहेंगे सर 44 से कम हो चुके 39। देखिए इस तरीके से अप्स एंड डाउन तो चलते रहेंगे, कंपनी के परफॉर्मेंस के हिसाब से रिटर्न ऑफ इक्विटी चेंज होता रहता है। कंपनी के कर्जे के बारे में बात करूँ तो सबसे जो पॉजिटिव इस कंपनी के बारे में मुझे लगता है वो है कंपनी टोटली टोटली यहाँ पे डेट फ्री है, टोटली डेट फ्री है, कोई भी कर्जा कंपनी के पास नहीं है। साथ ही साथ कंपनी का जो शेयर होल्डिंग है, प्रोमोटर आपको कोई भी देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि एक्सचेंज में कोई प्रोमोटर नहीं होते हैं। यहाँ पे देखिए एफ I ने ज़बरदस्त माल उठा के रखा है, थर्टी सेवन परसेंट, थर्टी परसेंट था, अभी थर्टी सेवन परसेंट होल्ड करके रखा है। मतलब एफ I भी धीरे धीरे माल बढ़ रहा है। और डी एस भी देखिए, डी एस कितने परसेंट था, थर्टी फाइव परसेंट था, वो कुछ स्टेक यहाँ पे बेच दिया है, अभी ट्वेंटी थ्री परसेंट होल्डिंग है। तो पब्लिक भी देखिए माल किस तरीके से उठाया है, ज़बरदस्त माल उठाया है, थर्टी फोर परसेंट होल्डिंग था, अभी थर्टी एट परसेंट होल्डिंग करके रखे हैं। देखिए ये अकेला एक कंपनी है जो मोनोपोली बिजनेस करते हैं क्योंकि उसका फील्ड में वो अकेला ही है। एक्सचेंज में में मतलब एनर्जी एक्सचेंज में किसी का कॉम्पिटिटर, इसका कोई कॉम्पिटिटर नहीं, फ्यूचर में भी नहीं आएगा और अभी भी नहीं है। तो इसीलिए खुद मोनोपोली बिजनेस कर रहा है, तो इसी का फ़ायदा इस कंपनी को मिल रहा है। तो कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन अभी लार्ज कैप बन चुके हैं। मैं जब जब से इसको फॉलो कर रहा हूँ तब से इस कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन करीबन सिक्सटीन थाउजेंड करोड़ था और अभी वो ट्वेंटी टू करीबन ट्वेंटी थ्री थाउजेंड करोड़ बन चुके हैं। मतलब मिड कैप से लार्ज कैप कंपनी बन चुके हैं। और कंपनी का रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड देखिए 59.7 परसेंट और रिटर्न ऑफ इक्विटी देख लीजिए forty two point forty six point two percent. Company dividend भी दे चुके हैं 52 परसेंट का, सॉरी पॉइंट फाइव टू परसेंट का रिटर्न डिविडेंड यहाँ पे दे चुके हैं। कंपनी का फेस वैल्यू अभी एक रुपया है। देखिए कंपनी का फेस वैल्यू एक रुपया मतलब कंपनी और कभी भी स्प्लिट नहीं कर पाएंगे, उसी लिए कंपनी बोनस दे रहा है। देखिए कंपनी बोनस क्यों देते हैं और स्प्लिट क्यों करते हैं, इसका मेन कारण है, आप मान के चलिए आप इस आ, इस इस कंपनी का शेयर रुपीज़ वन थाउजेंड में चल रहा था, एक एग्जांपल दे रहा हूँ। तो आप एक, एक शेयर खरीदने खरीदारी करने के लिए आपको वन थाउजेंड रुपीज़ पे करना होता है। अगर इस कंपनी ने स्प्लिट करके अभी इसका प्राइस रेंज ढाई सौ में लेके आया, मतलब आप इस प्राइस रेंज में चार शेयर खरीदारी कर पाएंगे। तो ज़्यादा वॉल्यूम बढ़े कंपनी का, तो इसीलिए कंपनी ने बार बार बोनस और स्प्लिट ले आता है। और दिग्गज जो कंपनी से जो बढ़िया, जितने सारे बढ़िया कंपनी होते हैं, जो लार्ज कैप कंपनी होते हैं, वो मिड कैप भी इस तरीके से काम करते हैं, तो उसका कंपनी के परफॉर्मेंस के हिसाब से स्प्लिट करते हैं। अगर कंपनी का परफॉर्मेंस खराब है तो उसको स्प्लिट करने से क्या फ़ायदा, वहाँ पे तो कोई निवेश करना भी नहीं जाएंगे। तो जो जिस कंपनी में ज़्यादा निवेश कर हो निवेश कर रहा है होता है, तो उसी कंपनी में यहाँ पे कंपनी बोनस और स्प्लिट के जैसा अनाउंसमेंट ले आता है। तो कंपनी के सारे पैरामीटर मैं बहुत बार आपको दिखा चुका हूँ। फाइव स्टार रेटिंग वाला परफॉर्मेंस है, कंपनी का profit growth, sales growth, return of equity, हर चीज़ मुझे फाइव स्टार रेटिंग वाला देखने को मिला है। तो यहाँ पे तीन साल में सिक्सटी नाइन परसेंट, एक साल में करीबन ढाई सौ परसेंट का रिटर्न यहाँ पे कंपनी आपको दे चुका है। तो ओवरऑल इस कंपनी के बारे में सिर्फ एक ही चीज़ कहूँगा, आप इस टाइप कंपनी में निवेश करके रखिए और लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करिए, शॉर्ट टर्म के लिए नहीं। और आपको एक ज़बरदस्त मौका मिल रहा है, इतना सस्ते में इस कंपनी का प्राइस रेंज मिल रहा है। फिर आप जब देखेंगे इसका 500 तक इस कंपनी का प्राइस रेंज चला जाएगा, तो आप तब कहेंगे सर तब इन्वेस्ट नहीं किया था, अब क्या करूं। तो ऑब्वियसली अभी भी मौका है निवेश करने का, निवेश कर लीजिए। हाँ, थोड़ा सा मार्केट अप्स एंड डाउन चल रहा है, तो 250 रुपीज़ में सपोज आपने निवेश किया, वो 200 तक चले आए, तो आप पैनिक मत हो जाना, और भी ज़्यादा क्वांटिटी आप उठा लेना, क्योंकि कंपनी का बिजनेस मॉडल ही ऐसा है कि फ्यूचर में आपको ज़बरदस्त यहाँ पे परफॉर्मेंस देने वाला है। तो आशा करता हूँ इस कंपनी के सारे जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।